Binance में किस तरह से account create होगा, kyc कैसे हम सक्सेसफुली कंप्लीट करेंगे, ये सारा प्रोसेस आज इस वीडियो में बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप हम जानेंगे। वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को कहीं भी स्किप मत करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं सारा प्रोसेस। Binance में account बनाने के लिए Registration Link मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप उस लिंक पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके फ़ोन में कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे बॉटम पे आपके सामने नज़र आ रहा है गेट स्टार्टेड। आपको गेट स्टार्टेड पे यहाँ क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह से अगला इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं welcome to Binance और उसके नीचे ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी या अपने मोबाइल नंबर के ज़रिए Binance में account create कर सकते हैं। तो चलिए इसमें मैं अपना मोबाइल नंबर एंटर करके नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे और देखते हैं आगे का क्या प्रोसेस है। जैसे ही हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे हमारे सामने इस तरह से अगला पेज खुल जाएगा। वेरीफाई your number आ रहा है, ऊपर देख सकते हैं ओटीपी भी आ गया है। तो चलिए ये ओटीपी हम इसमें एंटर कर लेते हैं। तो हमने ओटीपी एंटर कर लिया है। उसके बाद यहाँ पासवर्ड क्रिएट करने के लिए ऑप्शन आ रहा है। तो पासवर्ड क्रिएट करने के लिए आप देख सकते हैं नीचे तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। आपको टोटल पासवर्ड का साइज़ मिनिमम एट कैरेक्टर का होना चाहिए और एक नंबर इंक्लूड होना चाहिए और एक अल्फ़ाबेट उसमें कैपिटल में होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए मैं अपना पासवर्ड इसमें क्रिएट कर लेता हूँ, उसके आगे का प्रोसेस हम देखते हैं। मैंने यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट कर लिया है। पासवर्ड क्रिएट करते ही आप देखेंगे जितने भी ऑप्शंस थे सारे ऑप्शंस यहाँ ग्रीन में टिक हो गए हैं। It means हमारा पासवर्ड इनके क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहा है। अभी हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आप देखेंगे हमारे सामने कुछ इस तरह से welcome abroad आ गया है। नेक्स्ट पे अभी यहाँ हम दोबारा से क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमारा Binance का account यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो हमारा account यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो अब account create होने का प्रोसेस तो आपने देख लिया है, बहुत ही सिंपल है account create करने का प्रोसेस। अभी इसमें एक चीज़ रह गया है, अभी हमारा account यहाँ पर अनवेरीफाइड है। आप देख सकते हैं अनवेरीफाइड यहाँ लिख के आ रहा है। अब यहाँ अनवेरीफाइड पे जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा account verification प्रोसेस चालू होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर लिख के आ रहा है get your identity verified to buy and trade on Binance. अभी यहाँ पर कुछ भी बाय और ट्रेड करना है तो उससे पहले हमें अपनी आइडेंटिटी यहाँ पर वेरीफाई करानी होगी। तो चलिए हम अपना यहाँ kyc कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ गेट वेरीफाइड ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही हम गेट वेरीफाइड पे क्लिक करेंगे, इस तरह से अगला ऑप्शन आएगा। तो वेरीफाई विद Binance ऐप लिख के आ रहा है। तो चलिए हम वेरीफाई विद Binance ऐप को सिलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद आप देखेंगे हमारे फ़ोन में जो Binance का एप्लीकेशन हमने इंस्टॉल किया है तो ये डायरेक्टली हमें इस एप्लीकेशन पे लेके आ जाएगा। और अगर आप लोगों ने एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया है तो प्ले स्टोर से आप Binance का एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए ताकि आपके फ़ोन में ये डायरेक्टली Binance एप्लीकेशन में ओपन हो जाए। तो इस तरह से आपके सामने Binance का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं वेरिफिकेशन के लिए हमारे सामने कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं। तो यहाँ हम कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर लेंगे और जैसे ही कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे हमारे सामने ऑप्शंस आ रहा है व्हाट इज़ योर नेशनैलिटी. तो यहाँ पर हमें अपनी नेशनैलिटी सिलेक्ट कर लेनी है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ आप देख रहे हैं अदर डॉक्यूमेंट्स आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। आधार कार्ड आ गया है, आधार कार्ड पे आपको यहाँ क्लिक कर देना है। जैसे ही आप आधार कार्ड पे क्लिक करेंगे कंटिन्यू बटन दिख रहा है, इस पर आपको यहाँ क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप कंटिन्यू पे अगेन क्लिक कर लीजिए और यहाँ आप देख सकते हैं take picture from phone, upload existing photo. तो हम टेक पिक्चर फ्रॉम फ़ोन कर लेंगे। एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, जैसे ही आप टेक पिक्चर फ्रॉम फ़ोन पे क्लिक करके आधार कार्ड का फ्रंट साइज, फ्रंट साइड आप इसमें अपलोड करेंगे तो आधार कार्ड के ठीक नीचे पैन कार्ड भी रख दीजिए और पैन कार्ड का भी इमेज इसमें साथ में अपलोड कर देना। तो इससे आपका वेरिफिकेशन प्रोसेस फास्ट हो जाएगा और वेरीफाई होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। जो लोग पैन कार्ड साथ में नहीं रखते हैं उनका अकाउंट वेरीफाई नहीं हो पाता है और वेरिफिकेशन फेल हो जाता है। तो चलिए कंटिन्यू पे क्लिक कर लेता हूँ और आधार कार्ड और पैन कार्ड का फ़ोटो एक साथ में यहाँ पर मैं अपलोड कर दूँगा। तो यहाँ देख सकते हैं डॉक्यूमेंट अपलोडेड ऐसा मैसेज आ गया है। नीचे कंटिन्यू बटन दिख रहा है, इस पर आपको सिंपल क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करते ही हमारे सामने अगला स्क्रीन आ जाएगा। इसके बाद का प्रोसेस वीडियो में रिकॉर्ड नहीं हो पाएगा, तो आप अभी से समझ लीजिए। नीचे कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे कैमरा ओपन हो जाएगा, आपका फेस दिखेगा और जैसा जैसा इंस्ट्रक्शन इसमें लिख के आएगा, फेस हेड को लेफ़्ट मूव करना है, राइट मूव करना है, अपवर्ड, डाउनवर्ड या रोटेट मूव करना है, उसके अकॉर्डिंग आप इसमें मूवमेंट करिएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर एंटर योर पैन नंबर आ रहा है, तो यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर आपको एंटर कर लेना है। तो चलिए मैं अपना पैन कार्ड नंबर एंटर कर लेता हूँ। पैन कार्ड नंबर एंटर करने के बाद नीचे चेक बॉक्स आएगा, उसको क्लिक करना है और कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर लेना है। तो उसके बाद आप देखेंगे अंडर रिव्यू आ गया है और हमारा प्रोसेस जो है कंप्लीट हो चुका है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से Binance में अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और अपना kyc बिल्कुल आसानी से कंप्लीट कर पाएंगे। तो आज का ये वीडियो यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।